जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए एजुकेशनल वीडियो में। दोस्तों, आज हम corel draw में इंडियन flag बनाना सीखेंगे। इसके लिए मुझे एक सर्कल की ज़रूरत पड़ेगी, तो यहाँ से हम F7 click करके या हम इलिप्स टूल पे क्लिक करके कंट्रोल को होल्ड करके एक सर्कल हम यहाँ पे कुछ इस तरह से ड्रॉ करेंगे। ड्रॉ करने के बाद दोस्तों इसका सेंटर पॉइंट यहाँ पे है, तो हम इसे ग्रिड लेकर के और सेंटर पॉइंट में हम ग्रिड को लगा देंगे। यहाँ से भी एक लेफ्ट साइड से ग्रिड लेकर के और इसके सेंटर पॉइंट में हम सजा लेते हैं। सर्कल को पुनः क्लिक करेंगे तो ये मुझे पता चलेगा कि ये ग्रिड कहाँ पे है, तो हम इसको सेंटर पॉइंट को ग्रिड के सेंटर से मिला लेते हैं। अब दोस्तों क्या करना है, आपको इसके आउटलाइन को यहाँ से 16 कर लेना है। जैसे ऑब्जेक्ट को हम सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद इस ऑब्जेक्ट का जो है कि आउटलाइन हम यहाँ से 16 कर लेते हैं। अब इसको हम एक कलर कर लेंगे कुछ इस तरह से। राइट क्लिक करेंगे हम इस ऑब्जेक्ट पे तो ये कलर हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इसे थोड़ा सा हम और जूम कर लेते हैं। अब इसे कंट्रोल और डी बटन को प्रेस करके डुप्लीकेट बना लेना है। शिफ्ट बटन को होल्ड करना है और कुछ इस तरह से जो डुप्लीकेट ऑब्जेक्ट है उसको छोटा कर लेना है। छोटा करने के बाद इसको भी सेंटर पॉइंट में मिला लेना है कुछ इस तरह से, जैसा कि आप देख रहे हैं। अब दोस्तों हम इस ग्रिड को डिलीट कर देते हैं सेलेक्ट करके। अब क्या करना है कि आपको यहाँ से एक पॉलीगन लेना है कुछ इस प्रकार का। दोस्तों ये पॉलीगन चार लाइन में ड्रॉ होना चाहिए। अगर आपके पास यहाँ से लाइनिंग ज़्यादा हो तो आप इसे चार लाइन में कन्वर्ट कर लें। उसके बाद यहाँ से पॉलीगन को सेलेक्ट रखते हुए अरेंज में जाना है और कन्वर्ट टू कर्व पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से सैप पे क्लिक करना है। सैप पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपका आ जाएगा। अब इस ऑब्जेक्ट के इस इंटरफेस में इस दोनों ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करके डिलीट करना है। Then इन दोनों ऑब्जेक्ट को भी आपको डिलीट कर देना है। तो आपका सैप कुछ इस तरह के इंटरफेस में दिखने लगेगा। अब आपको क्या करना है, इस सैप का लेफ्ट और राइट क्लिक दोनों ब्लू फिल कर लेना है। उसके बाद इसे पिक टूल पे क्लिक करके और शिफ्ट बटन को होल्ड करके थोड़ा सा पतला कर लेना है, जैसा कि आप देख रहे हैं। अब दोस्तों इसे थोड़ा सा और हम जूम करते हैं और शिफ्ट को होल्ड करके इसे थोड़ा सा और हम पतला करेंगे। अब दोस्तों क्या करना है कि इस ऑब्जेक्ट को यहाँ पे पहले आपको एक बार देख लेना है कि ये आपके इस वाले ऑब्जेक्ट में सही से फिट आ रहा है या फिर नहीं। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि इस ऑब्जेक्ट को थोड़ा सा छोटा करना है कुछ इस प्रकार से। अब इसे हम फिर से एक बार फिटनेस देख लेते हैं। थोड़ा सा और हम इसे छोटा करेंगे कुछ इस प्रकार से, और जब तक ये फिट हो जाता है तब तक हम इसे यहाँ से छोटा करके फिट कर लेते हैं। अब ये दोस्तों परफेक्टली फिट आ चुका है। अब इस ऑब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे, ये ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो जाएगा। फिर शिफ्ट बटन को होल्ड करके ये बड़ा वाला सर्कल को सेलेक्ट करेंगे। देन कीबोर्ड का सी बटन प्रेस करेंगे और टी बटन प्रेस करेंगे तो कुछ इस तरह से ये जा करके फिट हो जाएगा। अब दोस्तों आपको क्या करना है कि इस छोटे वाले सर्कल को सेलेक्ट करके और राइट क्लिक करके इसके अंदर के कलर को फिल कर लेना है। उसके बाद इस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करेंगे, फिर एक बार और क्लिक करेंगे तो इसमें एक यहाँ पे मिडिल पॉइंट दिखेगा। इसके मिडिल यानी सेंटर पॉइंट को उठा करके इस ऑब्जेक्ट के सेंटर पॉइंट पे रख देंगे। उसके बाद जाएंगे अरेंज में, फिर जाएंगे हम लोग ट्रांसफॉर्म में और तब हम यहाँ से रोटेट बटन पे क्लिक करेंगे। हमें अरेंज में जाना है, ट्रांसफॉर्म में जाना है और रोटेट पे क्लिक करेंगे तो इस तरह का एक रोटेशन बॉक्स ट्रांसफॉर्मेशन का खुलेगा। उसके बाद यहाँ से एंगल में आपको टाइप करना है 15 डिग्री। आपको 15 डिग्री पे इसे अप्लाई टू डुप्लीकेट करना है तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपका बन जाएगा। अब दोस्तों मैंने इसमें 24 तिलियाँ बना ली। अब आपको क्या करना है, यहाँ से एक सर्कल लेना है। सर्कल लेने के बाद कंट्रोल को होल्ड करके एक सर्कल को और छोटा सा ड्रॉ करना है। इसे भी हम ब्लू कलर से लेफ्ट और राइट क्लिक से कलर कर लेंगे। अब इसे हम उठा करके यहाँ पे डालेंगे और थोड़ा सा जूम करके इसे हम अच्छा से सजा लेंगे। शिफ्ट को होल्ड करके थोड़ा सा और छोटा करते हैं और कुछ इस तरह से इसको अच्छा से सजा लेते हैं। उसके बाद इस ऑब्जेक्ट पे डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ से सेंटर पॉइंट बनेगा जो इस ऑब्जेक्ट के सेंटर पॉइंट में मुझे डाल देना है। अब दोस्तों क्या करना है, फिर से यहाँ से अप्लाई टू डुप्लीकेट करके और इसको 24 लाइंस में यहाँ पे अंदर क्रिएट कर लेना है। अब दोस्तों आपका ऑब्जेक्ट कुछ इस तरह से दिखने लगेगा। अब इन सारे ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है, देन अरेंज पे जा करके और इसे ग्रुप कर देना है। ग्रुप करने के बाद अब मुझे यहाँ से जाना है सैप्स में। सैप में जाने के बाद यहाँ पे कुछ सैप्स दिखाई देंगे। इस प्रकार का जो सैप है उसको सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पे कुछ ड्रॉ करेंगे इस तरह से। अब इसकी कलर हम कुछ इस तरह से ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करके फिल कर लेते हैं। ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से केसरिया कलर को फिल कर लेते हैं। कंट्रोल डी बटन प्रेस करके इसका डुप्लीकेट डालते हैं और नीचे में हम इसको हरा कलर से फिल कर लेते हैं। इसको थोड़ा सा और हम ऊपर कर लेते हैं और इसको भी थोड़ा सा हम और ऐसे करके सजा लेते हैं। देन हम यहाँ से चक्र को सेलेक्ट करेंगे, शिफ्ट होल्ड करके इसको थोड़ा सा और छोटा करेंगे और इसको लेकर के यहाँ पे सेंटर में सजा लेंगे। अब दोस्तों क्या करेंगे, इसे अप्लाई करके दोनों ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करेंगे, तीनों को, और सेलेक्ट करने के बाद अरेंज में जाएंगे, ग्रुप बटन पे क्लिक करेंगे, ये ग्रुप हो जाएगा। अब दोस्तों कुछ इस तरह से इंडियन flag जो है आपका तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से हम लोग corel draw में इंडियन flag बनाते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलते हैं दोस्तों किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।